नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, यानी सिंगल रिब में बॉर्डर सीखेंगे, लेकिन मल्टी कलर में। जब हम मल्टी कलर में बॉर्डर बनाते हैं तो देखिए ये एक ऐसा लाइन आ जाता है जो देखने में अच्छा नहीं लगता है। तो देखिए इसे मैंने सिंगल रिब में ही और मल्टी कलर में बनाया है, लेकिन देखिए कितना क्लीन आया है। दोनों में देखिए कितना अंतर है। तो हम कैसे बनाएं कि ऐसे नीट एंड क्लीन बने, तो आज हम इसे ही सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स हम बनाते हैं। तो यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स हम सीखते हैं। तो मैंने सोलह फंदे डाल लिए हैं और जैसा कि हम सिंगल रिब बुनते हैं, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। तो एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए हम पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो मैंने पहली लाइन कंप्लीट कर ली। अब रॉन्ग साइड में भी, रॉन्ग साइड में भी हम सीधे पे सीधा और उल्टे पे उल्टा बुनते हुए लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं चार लाइन कंप्लीट कर ले रही हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो हमने चार लाइन बुन लिया। अब चूंकि हम मल्टी कलर में बॉर्डर बना रहे हैं तो यहाँ पे हम अपना दूसरा कलर अटैच कर लेंगे। तो हम यहाँ पे इसे बांध लेते हैं और अब चलिए देखते हैं कि हम ऐसा क्या करें कि यहाँ ये एकदम नीट एंड क्लीन आए। तो हम यहाँ पे सभी फंदों को सीधा बुनेंगे। जब हम अभी तक हमने क्या क्या किया, सीधे को सीधा बुनते थे, उल्टे को उल्टा बुनते थे, ऐसे उल्टा, तो ये ऐसे हमारा आ जाता था। लेकिन हम इसे नीट एंड क्लीन बनाने के लिए क्या करेंगे, उल्टे वाले फंदे को भी सीधा ही बुनेंगे। सीधे को भी सीधा, उल्टे को भी सीधा, यानी हम पूरी लाइन सीधी बुन लेंगे। जब हम नया कलर लगाएंगे तो सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे।
हमने उल्टे वाले फंदे को भी सीधा ही बुन लिया है। अब हम आ जाएंगे रॉन्ग साइड में और देखिए पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, अगला फंदा उल्टा है, इसे उल्टा बुनेंगे। उन दूसरी ओर अब देखिए ये हमारा सीधी लाइन जा रही है तो हम इस लाइन को सीधा बुनेंगे। उन अपनी ओर ये फंदा देखिए ये उल्टी लाइन जा रही है तो इसे हम उल्टा। उन दूसरी ओर देखिए ये लाइन हमारी सीधी जा रही थी तो हम इसको इग्नोर करेंगे और इस लाइन को कंटिन्यू करेंगे, यानी अब हम इसे सीधा ही बुनेंगे। सीधा उल्टा, सीधा उल्टा, सीधे पे सीधा और उल्टे वाले फंदे को उल्टा बुनेंगे। जैसा कि हम बुनते आए हैं, हमें इस एक लाइन को इग्नोर करना है। उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, लास्ट फंदा उल्टा। ये देखिए हमारा एकदम क्लीन बन के आया है। मैं चार लाइन बुन के दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने चार लाइन कंप्लीट कर लिया। अब यदि हमें फिर कलर चेंज करना हो तो हम सिंगल रिब में ना बुनकर सभी फंदों को सीधा बुनेंगे। जब भी हम दूसरा कलर चेंज करेंगे तो बॉर्डर को सिंगल रिब में ना बुन के सभी फंदों को सीधा बुनेंगे। उल्टे वाले फंदे को भी हम सीधा बुनेंगे, सीधे को तो सीधा बुनना ही है, उल्टे वाले फंदे को भी हम सीधा ही बुन लेंगे। और रॉन्ग साइड में हम फिर अपने पैटर्न को कंटिन्यू करेंगे, यानी जो लाइन आ रही है अब ये इस फंदे, पहला फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, अगला फंदा उल्टा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे। और देखिए ये सीधी लाइन जा रही है तो इसे हम सीधा बुनेंगे, यानी जो लाइन जा रही है उसी को हम कंटिन्यू करेंगे। तो पीछे की तरफ से हमें रॉन्ग साइड से हमें अपने पैटर्न को कंटिन्यू करना है। जब हम नया रंग लगाएंगे तो पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा ही बुनेंगे तो हमारा बॉर्डर एकदम नीट एंड क्लीन आएगा। देखिए, तो आशा है आपको मेरा ये ट्रिक पसंद आया होगा। तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.